नमस्कार, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं News4Nation. Pappu Yadav जेल से बरी हो गए हैं, उसके बाद वो लगातार राजनीति में सक्रिय दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि कुछ दिन कुछ घंटे पहले तक Congress को उपचुनाव में समर्थन देने वाले pappu yadav अब अपने बयानों से पलट गए हैं। जी हां, pappu yadav ने कुशेश्वर स्थान सीट से अपने प्रत्याशी को उतार दिया है। पप्पू यहीं तक नहीं रुके, pappu yadav ने तारापुर सीट के लिए Congress को अल्टीमेटम तक दे दिया है। क्या कुछ जानकारी है, विस्तार से बताते हैं। पांच महीने जेल की यात्रा करके लौटे pappu yadav ने मंगलवार को कहा था कि वो Congress के साथ हैं, Congress ही देश को बचा सकती है। bihar में दोनों विधानसभा उपचुनाव में Congress का साथ देंगे। पप्पू ने यहां तक कहा था कि वो Congress को जिताने के लिए इन विधानसभाओं में कैंप भी करने वाले हैं। वहीं बुधवार शाम होते होते अचानक pappu yadav ने पलटी मार गए हैं। दोनों विधानसभा के लिए अपने उम्मीदवार उतारने का फैसला कर लिया है। यहां तक कि कुशेश्वर स्थान से उम्मीदवार के नाम की घोषणा भी कर दी है। लगे हाथों हाथ जाप नेता ने Congress को तारापुर के लिए गुरुवार तक का अल्टीमेटम भी दे डाला है कि वहां से उम्मीदवार हटा ले, जाप अपना उम्मीदवार उतार देगी। आपको बता दें कि इधर pappu yadav दिल्ली के लिए रवाना हुए, उधर उनकी पार्टी ने कुशेश्वर स्थान से उम्मीदवार उतार दिया। योगी चौपाल को उम्मीदवार बनाया गया है। प्रदेश अध्यक्ष राघवेंद्र कुशवाहा ने इसकी घोषणा की है। कुशवाहा ने बताया कि पार्टी के संसदीय दल के ने दोनों सीटों पर अपने उम्मीदवार का चयन कर लिया है। हम Congress से आग्रह करते हैं कि वो तारापुर पर पुनः विचार करें। जाप कल तक Congress के फैसले का इंतजार करेगी। हमें उम्मीद है कि Congress तारापुर सीट हमें दे देगी। प्रदेश अध्यक्ष राघवेंद्र कुशवाहा ने बताया कि बुधवार को जाप के संसदीय दल की बैठक हुई। इसमें यह निर्णय लिया गया कि जन अधिकार पार्टी अपने पूरे दमखम से उपचुनाव में लड़ेगी। पार्टी को स्वतंत्र वजूद होगा, किसी भी दल से गठबंधन होगा, विलय नहीं होगा। अब तक pappu yadav Congress के साथ अपनी सहानुभूति दिखा रहे थे, हर मोर्चे पर Congress के साथ खड़े होने की बात कर रहे थे, लेकिन ऐन मौके पर pappu yadav ने यू टर्न ले लिया और दोनों सीटों से उपचुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। तो आपको बता दें कि आगामी 30 अक्टूबर को bihar में दो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, जिसको लेकर लगातार राजनीतिक हलचल दिखाई दे रही है। अब, अब तक pappu yadav जो कि Congress का समर्थन कर रहे थे, उन्होंने कल तक बयान दिया था कि हम उपचुनाव में Congress को पूरी तरीके से समर्थन दे रहे हैं। वहीं अब pappu yadav अपने बयानों से पलट गए हैं। उनकी पार्टी की ओर से कुशेश्वर स्थान सीट पर प्रत्याशी भी उतार दिया गया है और उन्होंने Congress को साफ तौर पर अल्टीमेटम दे दिया है कि आगामी 24 घंटे के अंदर वो तारापुर सीट छोड़ दे, वरना pappu yadav की पार्टी जन अधिकार पार्टी वहां से भी अपने उम्मीदवार को उतारेगी। और भी अपडेट्स देंगे, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।